एक बार की बात है, एक कौवा बहुत भूखा था, लेकिन उसे कुछ भी खाने को नहीं मिला। वह थक गया और एक पेड़ की डाल पर बैठ गया। अचानक उसने एक प्लेट में एक टुकड़ा पनीर देखा। वह प्लेट के पास उड़ा और अपने चोंच में ले लिया और उड़ गया। अब वह एक सुरक्षित स्थान ढूंढ रहा था, क्योंकि वह किसी के साथ इसे साझा करना नहीं चाहता था। रास्ते में उसने कई अन्य कौवा देखे जो साझा करना चाहते थे। चालाकी से उसने उन्हें टाला और एक शांत स्थान पर एक पेड़ पर बैठ गया। एक चालाक लोमड़ी ने पनीर वाले कौए को देखा। उसके मुंह में पानी आ गया। वह जल्दी से कौए से पनीर प्राप्त करने की योजना बनाई। वह मीठी आवाज में बोली, नमस्ते सुंदर कौवा, मैं फॉक्सी प्रॉक्सी हूँ और मैं आसपास रहती हूँ। मेरे दोस्तों ने मुझे बताया कि कौए की बहुत मीठी आवाज़ होती है। क्या यह सच है? मैंने कभी भी कौए को गाते हुए नहीं सुना है। क्या आप मेरे लिए गाना गा सकते हैं? कौवा हैरान हो गया, क्योंकि किसी ने उसकी आवाज़ की प्रशंसा कभी नहीं की थी, लेकिन वह चुप रहा। लोमड़ी ने जारी रखा, प्रिय कौवा, आपके चमकदार पंखों के साथ आप इतने सुंदर लग रहे हैं। मुझे आशा है कि आप मेरे लिए गाना गा देंगे। कृपया कृपया। कौवा लोमड़ी के शब्दों में लिपट गया। उसने अपना चोंच खोला और गाना गाना शुरू किया। लोमड़ी ने पनीर गिराया, उसे खा लिया और भाग गई। जब कौवा को पता चला कि उसने क्या किया है तो उसे बहुत बुरा लगा। वह लोमड़ी पर कभी भी भरोसा नहीं करना चाहिए था। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारी अगली कहानी आप लोगों तक पहुंच सके।